यहाँ पर हम बहुत बार देखते हैं कि मार्केट जब गैप अप ओपन होता है तो गैप अप ओपन होने के बाद हमें कुछ भी ट्रेड करने का मौका नहीं मिलता है, क्योंकि हम तो रिटेलर हैं। यहाँ से इतना गैप अप ओपन हुआ था ये बैंक निफ्टी आज बिल्कुल ये 310 तो ये इसका क्लोजिंग प्राइस है, लेकिन ये तकरीबन 500 साढ़े पाँच सौ पॉइंट गैप अप ओपन हुआ था। अब ऐसे में हम कैसे खरीदारी कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन मैंने एक चीज़ देखा है मार्केट में, आप ना स्ट्राइक प्राइस पर चेक कर सकते हैं कि चवालीस सौ का स्ट्राइक प्राइस मैं देखता हूँ यहाँ पर, तो मुझे ये समझ में आ गया कि यहाँ से देखिए गैप अप ओपन हुआ ढाई सौ से सीधा साढ़े चार सौ, ठीक है। जब गैप अप ओपन हुआ है तो एक इसने टॉप बनाया साढ़े चार सौ का और धीरे धीरे नीचे आया और ये साढ़े नौ से दस बजे के बीच का ये कैंडल है, साढ़े नौ से पौने दस, पौने दस से साढ़े दस बजे के बीच का यहाँ एक लो बनाता है। बाज़ार अगर ऊपर जाने वाला है, बाज़ार क्या वो पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस जो है अगर ऊपर जाने वाली है तो वो पौने दस से साढ़े दस बजे के बीच में एक लो बनाती है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर ऐसे में, ऐसे में मैं जैसे ही वो पौने दस बजे आती है यहाँ पर मैं एक ट्रेड लेता हूँ, क्योंकि मेरा तो टारगेट है दो परसेंट, अभी तो मैंने एक परसेंट ही कर दिया है क्योंकि मैं फोर मंथ्स में डबल आ, की सोच लेके चल रहा हूँ। पहले मैं टू मंथ्स में डबल की सोच लेके चल रहा था, तो अभी मैं फोर मंथ्स लिया हूँ और ज़्यादा टाइम लिया हूँ, इसलिए मेरा प्रॉफिट का जो मार्जिन है वो एक परसेंट ही रह गया है। तो मुझे एक परसेंट कहीं पर भी मिलता है, लेकिन मुझे चाहिए था विदाउट स्टॉप लॉस एक परसेंट का ट्रेड कहाँ मिलेगा। तो मुझे पौने दस से साढ़े दस बजे के बीच में ये नहीं देखना है कि मार्केट में गिरावट है या फिर तेज़ी है, है ना, मंदी तेज़ी नहीं देखना है, ये देखना है कि गैप अप कौन सा गया है और धीरे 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 कौन सा नीचे आ रहा है, ठीक है। मान लो आज कॉल आ, मतलब बाज़ार पॉजिटिव था और गैप अप से ओपन हुआ और ये कॉल है चवालीस हज़ार सौ का, ये धीरे धीरे नीचे आया, लेकिन बाज़ार तो नीचे आने के लिए तैयार नहीं है ना। nifty तो नीचे, nifty या फिर nifty 50 या फिर बैंक निफ्टी नीचे आने के लिए तैयार नहीं है, कॉल नीचे आ रहा है, इसका मतलब क्या है, ये तो कभी ना कभी ऊपर जाएगा ही उस ट्रेडिंग सेशन के दौरान। तो ये पौने दस से साढ़े दस बजे के बीच में जैसा ही देखा मैंने, तो मैं यहाँ पर आराम से किसी भी कैंडल पे ट्रेड ले सकता हूँ। यहाँ पर ये कैंडल ख़त्म होने के बाद भी ट्रेड ले सकता हूँ या फिर ये कैंडल ख़त्म ख़त्म होने से पहले भी ट्रेड ले सकता हूँ, क्योंकि बाज़ार ने मुझे बहुत मौके दिए थे ऊपर जाने के लिए, ठीक है। लेकिन मैं तो सिर्फ एक परसेंट का ही मालिक हूँ, तो ये है। अब दूसरा है, ये तो चवालीस सौ का है। अब देखिए बाज़ार ऊपर था, गैप ओपन हो गया। अब चवालीस सौ का पुट देखते हैं। पुट में कोई भी इस तरह का हमको हरकत नहीं है, ठीक है, मेरे को पुट साइड में कोई भी इस तरह की हरकत नहीं मिली है। यहाँ पर कोई भी, अ, दस बजे के आसपास, साढ़े दस बजे के आसपास एक लो नहीं बना है, यहाँ पर हायर हाइज में ही गया है। ठीक है, तो ये मेरे काम का चार्ट नहीं था, मैंने इसको छोड़ दिया है। जबकि मैं, अ, गैप अप ओपन होने के बाद में ये पुट साइड में ही ज़्यादा इंटरेस्ट रख रहा था, क्योंकि थोड़ी सी गिरावट होगी बोल के, लेकिन वो कैंडल नहीं बना ना, पैटर्न नहीं बना ना वो। तो यहाँ पर देखिए चवालीस दो सौ के पुट में देखते हैं, चवालीस दो सौ के पुट में देखिए तो यहाँ पर देखिए गैप अप गया, काफ़ी गैप अप गया, मतलब 200 से सीधा 400 हो गया, डबल हो गया। वो तो चलो डबल हमारे, आ, मेरे बस का वो नहीं था लेना इतना प्रॉफिट, लेकिन इसने एक लो बनाया। बाज़ार तो ऊपर ही है, अभी भी ऊपर ही है, 500 ओपन हुआ, फिर 100 नीचे आया और ये भी नीचे आया। ठीक है, ये भी नीचे आया। देखा कि यहाँ पर पौने दस बजे का ये कैंडल है, तक न, आ, दस बज के तीस मिनट का शायद ये कैंडल है, तो देखा कि लो बन गया है। तो मुझे लगा चलो यहाँ पर भी एक ख़रीदारी का मौका बन सकता है, लेकिन मैंने ऑलरेडी ट्रेड ले लिया था और प्रॉफिट भी ले लिया था। तो लेकिन मैंने ऑब्ज़र्व किया कि हाँ ये देखिए यहाँ पर ये लो बन रहा है, पुट साइड में लो नहीं बन रहा है, कॉल साइड में लो बन रहा है, जबकि बाज़ार ऊपर है, तो इसका मतलब ये थोड़ा सा नीचे आएगा और वापस से ऊपर जाएगा। तो ये मेरे समझ में आ गया। ठीक है, और पुट साइड में तो कहीं पर भी लो नहीं था ही नहीं, तो इससे ये भी अंदाज़ा लगता है। देखिए चवालीस दो सौ के पुट में देखेंगे तो यहाँ पर भी मैं देखा कि यहाँ पर लो नहीं बना है। ठीक है, इस लो की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये जो डेढ़ बजे के बाद का लो है ये मेरे काम का नहीं, क्योंकि मैंने जो ऑब्जर्वेशन की है कई महीनों से, कहीं मैं देख रहा हूँ, तो मैं देख रहा हूँ दस बजे के आसपास ऐसी हरकत मुझे दिखती है। यहाँ पर भी बाज़ार, बाज़ार में एक यहाँ पर हाई बनाया, लेकिन ये धीरे धीरे नीचे नहीं आया, उसी कैंडल से नीचे आया, और जबकि बाज़ार ऊपर जा रहा था तो ये कॉल भी ऊपर, ऊपर ही जा रहा था, तो ये लो नहीं बना पाया। एक्चुअली इस कॉल ने ऐसे ऐसे आना चाहिए था, है ना, जहाँ पर भी पौने दस से, अ, साढ़े दस बजे के बीच में ये लो बना था और उसके बाद यहाँ पर भी ट्रेड बनता, लेकिन ये अपने जो फॉर्मेट है उसमें बना नहीं है, ये पहले से ही ऊपर था। तो जबकि बाज़ार ऊपर होने के बाद में भी एक फुट का मौका बनता है साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास में या फिर पौने दस बजे के आसपास में, लेकिन यहाँ नहीं बना है, इसलिए नहीं बना है। यहाँ पर भी देखिए चवालीस तीन सौ का पुट मौका कहीं पर भी नहीं बना है। वो इसलिए नहीं बना है क्योंकि बाज़ार फुल बुलिश था, फुल बुलिश था, बाज़ार ज़रा भी गिरावट नहीं करना चाह रहा था, इसीलिए बाज़ार में क्या है ये, ये लो नहीं बनाया है। लेकिन कॉल साइड में देखिए, कॉल साइड में प्रॉफिट बुकिंग के चलते हर कॉल में लो बनाया है। कोई भी कॉल लीजिए, देखिए यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ, देखिए यहाँ से 140 के आसपास से हुआ और सीधा कितना गया, तकरीबन 300, है ना, मतलब डबल तो सारे हो गए, वो तो छोड़ दीजिए। और उसके बाद एक धीरे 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 गिरावट आई है और ये है साढ़े दस बजे का कैंडल, साढ़े दस बजे का कैंडल है। और साढ़े दस बजे के आसपास क्या होता है मार्केट में, जो लोग बोलते हैं ना कि खुलते ही कुछ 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 वीडियोस में हमको दिखता है कि खुलते ही खरीद लीजिए, कुछ में बोलते हैं कि नौ बीस पे, नौ पच्चीस पे, अलग-अलग स्ट्रेटजीज़ हैं। मेरे दिमाग में ये आया है कि बाज़ार जैसे खुलता है तो साढ़े दस, पौने नौ से साढ़े दस बजे के बीच में आपको एक सिग्नल देगा, मेरे को एक सिग्नल देगा वो। और साढ़े दस, पौने नौ से साढ़े दस बजे के बीच में कि मैंने लो बनाया है, आप अपना एक दो परसेंट प्रॉफिट ले सकते हैं, ठीक है। मैं इसलिए ये पॉइंट चुना हूँ, मतलब इस तरह का ग्राफ चुना हूँ जो ऊपर जाए और एक लो बनाए नौ बज के पैंतालीस मिनट से लेकर दस बज के तीस मिनट के बीच में। इस तरह का जो भी लो बनाएगा, बाजार चाहे कहीं पे, कहीं पर भी हो, ऊपर हो नीचे हो, उससे मतलब नहीं है। मैंने बताया आपको बाजार ऊपर है, लेकिन पुट साइड में कोई भी इस तरह का ग्राफ नहीं बना है, तो हमको पुट लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि बाज़ार ये कहना चाह रहा है कि मैं नीचे नहीं रहूँगा लेकिन थोड़ी देर के लिए नीचे आऊँगा, ठीक है। अगर बाज़ार ये कहना चाहता कि मैं बिल्कुल नीचे आन, आना चाहता हूँ तो वो एक पैटर्न ज़रूर बनाता है। अगर बाज़ार ये कहता कि मैं नीचे आना चाहता हूँ तो ये पुट का चार्ट है, ये पूरा के पूरा पुट का चार्ट है। बाज़ार एक इस तरह से कोई एक पैटर्न ज़रूर बनाता है यहाँ पर, है ना। इस तरह से जैसे ये गैप अप ओपन हुआ, फिर इस तरह से कोई पैटर्न बनाता है यहाँ पर, और बाज़ार जैसे ही अ, ये बताएगा हमको कि नीचे वो आना चाहता है, तो यहाँ से पुट की कीमत बढ़ेगी ना, तो यहाँ से एक ऊपर तेज़ी दिखाई देने लगी। लेकिन इस चार्ट में ऐसा कुछ है नहीं ना, ये तो चार्ट पहले से ही ऊपर ही है, बाद में नीचे आ गया वो, वो छोड़ दीजिए, लेकिन पहले से ही ऊपर है, तो ये संकेत दे रहा था कि बाज़ार नीचे नहीं आना चाहता है, लेकिन थोड़ी देर के लिए नीचे ज़रूर आया। और यही एक मौका हमको मिला दस बजे के आसपास, और यहाँ से जिसने भी, मतलब मैंने तो ख़रीदारी की थी और मुझे मौका मिला, क्योंकि यहाँ पर मैं विदाउट स्टॉप लॉस ख़रीदारी करने में ज़्यादा वो करता हूँ, क्योंकि <clears throat> स्टॉप लॉस भी एक लॉस का कारण होता है। लेकिन खैर चलो, स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, लेकिन मुझे वो नहीं लगता है, क्योंकि एक तो इतना साल हम ट्रेड कर रहे हैं, इतने साल से, फिर हम स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करेंगे, फिर वो जाएगा, हम तो लेते हैं दो पॉइंट और स्टॉप लॉस लगाते हैं दस पॉइंट नीचे, तो फ़ायदा क्या है उसमें, है ना। तो इसीलिए फिर मैंने बोला कि एक ऐसी टेक्निक मैं ढूंढ के निकाल लेता हूँ जिसमें मुझे स्टॉप लॉस तो मैं खैर लगा लेता हूँ, लेकिन हिट ना हो, है ना। स्टॉप लॉस तो मैं लगा लेता हूँ लेकिन हिट ना हो। तब मैंने देखा कि हाँ, ये बाज़ार में ऐसी ही जगह ढूंढो जहाँ से गैप अप ओपन हो और थोड़ा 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 उसमें प्रॉफिट बुकिंग आए, है ना। प्रॉफिट बुकिंग आए और बाज़ार ये कॉल है, आप इसे पुट में भी आ, समझ सकते हैं। मैं तो इसे पुट में भी समझ चुका हूँ। जिस स्ट्राइक प्राइस को ऊपर जाना है ना, तो वो क्या करेगी, थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग दिखाएगी और वापस से वो एक बाउंस मारेगी, ठीक है, और बाज़ार वापस से ऊपर चला जाएगा, है ना। तो ये चार्ट का खेल है, ये मतलब ऐसा नहीं है कि बाज़ार ऊपर जा रहा है तो पुट का देखिए, बाज़ार नीचे जा रहा है तो कॉल का देखिए। देखिए बाज़ार अगर ऊपर जा रहा है तो कॉल में भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, नीचे जा रहा है तो पुट में भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, ठीक है, ये है। तो जिसमें भी प्रॉफिट बुकिंग आएगी थोड़ी देर के लिए और बाद में ऊपर जाएगा, उसका ग्राफ इस तरह से ही दिखेगा, ये मैंने देख लिया है। और जिसमें जो आपको प्रॉफिट नहीं देने वाला है और जिसमें प्रॉफिट बुकिंग नहीं आने वाली है, वो इस तरह से दिखेगा, ठीक है, वो इस तरह से दिखेगा। इसमें कुछ भी आपको नहीं दिख रहा है। देखिए बाज़ार इस कैंडल से, इस कैंडल के बाद में बाज़ार यहाँ से गिरना चाहिए था, लेकिन वो यहाँ से ऊपर चला गया। तो ये कोई मतलब ये डी शेप है, ये मतलब ये शेप गलत शेप है हमारे लिए, ये हमारे मेरे फेवर का शेप नहीं है। मेरे फेवर के शेप ये है, या फिर आप ग्राफ को कह सकते हैं, मेरे फेवर के ग्राफ ये है। बाज़ार में आ, उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस में तेज़ी हो और वो धीरे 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 नीचे आए और एक लो बनाए और यहाँ पर मुझे मौका दे और मैं एक या दो परसेंट, हालांकि यहाँ से वो तकरीबन दस परसेंट प्रॉफिट दिया है, लेकिन मैंने एक ही परसेंट लिया है। तो ये जो मेरा एक्सपीरियंस है, ये अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरी वीडियोस को, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए।